सर्वदा सर्वभावेन भगवानेव भजनीयः। देवर्षि नारद जी महाराज कहते हैं, देखो भाई, सर्वदा माने सब काल में, सर्वदा सब स्थान में, और सर्वभावेन, सर्वभावेन शब्द का अर्थ है अधिभूत, अधिदैव और अध्यात्म के रूप में भगवान का ही भजन करना चाहिए। आप कहेंगे अध्यात्म, अधिदैव, अधिभूत के रूप में कैसे भगवान का भजन करें तीनों में? तो मूल ये है, अध्यात्म के रूप में भगवान साक्षी हैं, सबके साक्षी भगवान हैं। और अधिदैव में कौन है? सर्वदेव रूप, समस्त इंद्रियों के प्रेरक प्रकाशक भगवान ही है अधिदैव के रूप में। और अधिभूत में कौन है? बोले जगत में भगवान के अतिरिक्त दूसरी कोई वस्तु है ही नहीं, सर्वत्र श्री राम में सब जग जानी, अधिभूत वही है। इस प्रकार से निश्चित रूप से भगवान एवं भजनीय। कितनी बढ़िया बात। सर्वभावेन का अर्थ महर्षि ने तो बहुत अद्भुत किया, मुझे बहुत प्यारा लगा। सर्वभावेन भजनीय भगवान एवं भजनीय। सब भाव से भजन कैसे हो? हमारा चलना भजन, हमारा बोलना भजन, हमारा देखना भजन, हमारा सुनना भजन, हमारा भोजन करना भजन। आप कहेंगे कि चलना भजन कैसे हो जाएगा? तो पृथ्वी में कौन? बोले पृथ्वी देवता, आपो देवता, सूर्यो देवता। तो जो पृथ्वी देवता है ना, ये हम लोगों ने भी अनुभव किया है बचपन में। कई लोगों को, बड़े बूढ़ों को पैर दबवाने की आदत होती है। अब छोटे बच्चे हैं तो छोटे बच्चे तो हाथ से पैर दबा सकते नहीं है, क्योंकि उनके हाथों में जोर नहीं है। और उनको अधिकतर पहले के लोग, गांव में लोग पहलवानी करते थे, तो कुश्ती करना और जो पहलवानी आदि करते हैं, जितना मेहनत करते हैं, बुढ़ापा में उनको बहुत तकलीफ होती है, पैर दर्द करते हैं और घुटने दर्द करते हैं, तो सोचते हैं कोई दबा दे। तो वो लोग क्या करते हैं, छोटे छोटे बच्चों को हाथ में लठिया दे देंगे और कहेंगे चारपाई पर लेटे हैं, बिस्तर पर लेटे और लठिया के सहारे खड़े हो जाओ, गिरोगे नहीं। और कहते हैं उल्टा लेट जाते, बोले हमारे पीठ को कुचर दो।
पीठ को कुचल दो। तो बच्चे महाराज लठिया के सहारे लेकर फिर खूब उछलते हैं, उनको खेल का मजा आता है, खूब आनंद करते। किंतु खेलने खेलने में उनकी तो सेवा हो जाती है कि नहीं हो जाती है? हो जाती है। तो अपने को भी यही लगे कि जब हम चलते हैं तो पृथ्वी मैया की सेवा कर रहे हैं। पृथ्वी मैया में उसी प्रकार से महाराज चल रहे हैं जैसे बच्चे लठिया लेके चलते हैं, उनके चलने से पृथ्वी को संतोष हो रहा है। तो ये ये प्रक, इस प्रकार सर्वभावेन इस प्रकार से महाराज पूजन होगा उनका। ऐसे ही कोई रोगी की सेवा करता है तो सोचे भगवान की सेवा हो रही है। अच्छा, सर्वभावेन शब्द का एक अर्थ और बहुत बढ़िया किया। सर्वभावेन माने पति, पुत्र, माता पिता, भाई, सखा, स्वामी, सेवक, आत्मा, सर्वरूप मानकर भगवान का ही भजन करो। ये जितने संसार के लोग हैं आसपास आपके, ये भगवान के ही हैं, भगवान के ही हैं, भगवान के स्वरूप हैं। तो जो भी आप सेवा करो इसलिए नहीं, ये संसारी लोग तो सेवा इसलिए करते हैं कि माँ का हमारे ऊपर ऋण है, पिता का हमारे ऊपर ऋण है। सेवक सोचता है अरे स्वामी ने हमको ये दिया है, उसका पैसा हमको मिलता है, यहाँ रहने को मिलता है, इसलिए हमारा सेवा करना कर्तव्य है। किंतु भक्त सर्वभावेन का अभिप्राय वह यह सोच कर नहीं करता कि इन्होंने हमको कुछ दिया है, वो लगता है ये सब भगवान के हैं। सर्वभावेन, ये सब भाव से, अध्यात्म से, अधिदैव से, अधिभूत से, सब भगवान के, इसलिए सबकी सेवा करो जहां रह रहे हो। अथवा सर्वभावेन शब्द का अर्थ योगी लोग तुम्हारा ये करते हैं कि मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपूर्वक, हृदय, कंठ, भ्रूमध्य, आज्ञा चक्र, सहस्र महाराज सहस्रार, ये सब में सूर्यशिख में जिन जिन स्थानों पर जिन जिन देवताओं का चिंतन करना है उस रूप में भगवान ही है। ये सर्वभावेन हो गया। और सर्वभावेन का अर्थ और भी एक बड़ा अद्भुत है जो हम लोगों के लिए एक बड़े काम का है। Narayan, शिव, शक्ति, सूर्य, गणपति, राम, कृष्ण आदि भगवान के भिन्न भिन्न रूप हैं। सब ये रूप भगवान के, ये भाव क्या करना है, सब रूप भगवान के। Narayan भी भगवान, शिव भी भगवान, शक्ति भी भगवान, सूर्य भी भगवान, गणपति भी भगवान, राम भी भगवान, कृष्ण भी भगवान, ये सब के सब रूप भगवान के हैं। इस भाव से निश्चित रूप से भजन करें।